हेलो गाइस, कैसे हैं? मैं आपका आकाश। गाइस, आज का हमारा टॉपिक होने वाला है how to choose a domain name. अगर आपकी वेबसाइट है या फिर आपका ब्लॉग है तो आप उसके लिए किस तरह एक परफेक्ट डोमेन नेम चूज कर सकते हैं, ऐसे कौन कौन से स्टेप है जिसको फॉलो करके आप एक अच्छा खासा अपने आर्टिकल से रिलेटेड या फिर अपने वेबसाइट बनाने से रिलेटेड एक डोमेन नेम फाइंड कर सकते हैं, चूज कर सकते हैं, जिससे कि लोग आपके वेबसाइट के नाम को पढ़ के आइडेंटिफाई कर पाए कि आपका बेसिकली वेबसाइट किस टॉपिक पर है। जैसा कि आप सब जानते हैं कि डोमेन नेम, एक डोमेन नेम हमें दर्शाता है कि हमारी वेबसाइट का क्या मेन मोटिव है। अगर डोमेन नेम हमारा सही नहीं होगा तो लोग हमको सही से जज नहीं कर पाएंगे कि बेसिकली ये बंदा अपनी वेबसाइट में क्या बताना चाह रहा है। आज मैं अगर मैं अपनी बात करूं तो मैं जैसे डिजिटल मार्केटिंग बताता रहता हूं, तो मैं बार बार अपनी वीडियो में बोलता हूं कि भाई मैं बताता हूं digital marketing, digital marketing, digital marketing. इसी तरह इसी तरह भाई वेबसाइट बोल तो पाएगी नहीं, वेबसाइट आपको दिखा पाएगी। इसीलिए हमको वेबसाइट का कोई ऐसा डोमेन नेम चूज करना पड़ता है जिसको लोग पढ़ते ही जान जाएं कि भाई अगर ये डिजिटल मार्केटिंग बता रहा है तो डिजिटल से रिलेटेड उसकी वेबसाइट का नेम होना चाहिए। तो अब हम लोग ऐसे कीवर्ड्स के लेकर, ऐसे डोमेन को लेकर कैसे फाइंड करें, आपको सारी चीजें स्टेप बाय स्टेप इस वीडियो में पता चलने वाली हैं। तब जाके आप सही तरीके से समझ पाओगे अगर हमें अपने लिए डोमेन नेम फाइंड करना है तो एक एग्जैक्ट, एक वेल ऑप्टिमाइज्ड डोमेन नेम किस तरह रिसर्च करके फाइंड कर सकते हैं। तो चलिए गाइस, अपनी वीडियो को हम चालू करते हैं। और हाँ, अगर आप मेरे चैनल पे नए आए हैं तो प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिएगा और साथ ही साथ बेल आइकन दबाना मत भूलिएगा। और एक छोटी रिक्वेस्ट, जैसा कि आप जानते हैं मैं अब Instagram पे भी आ चुका हूं, तो आप मुझे वहां भी फॉलो कर सकते हैं, because मैं वहां पर ऐसे नो रोज नए अपडेट लेकर आता रहता हूं और आपके क्वेश्चंस को पर्सनली सॉल्व करता हूं। चलिए चालू करते हैं। डोमेन नेम फाइंड करने के लिए हमारा पहला पॉइंट आता है choose keyword that identify your site. आपको एक ऐसा कीवर्ड फाइंड करना पड़ता है जिससे कि आपके साइट को लोग पढ़ते ही या फिर आपके डोमेन को लोग पढ़ते ही आइडेंटिफाई कर पाए कि आपकी वेबसाइट इस टॉपिक पर है। अगर मैं एग्जांपल के तौर पे आपको समझाऊं, फॉर एग्जांपल मैं डिजिटल मार्केटिंग बताता हूं आपको। डिजिटल मार्केटिंग में बहुत सारे पार्ट्स आते हैं, Facebook marketing, Instagram marketing, LinkedIn marketing, ऐसे बहुत सारी मार्केटिंग आती है। लेकिन मैं चाहता हूं मुझे बनानी है वेबसाइट अपने Instagram के ऊपर। मैं अपनी वेबसाइट पर लोगों को ब्लॉग लिख के बताना चाहता हूं कि मैं इंस्टाग्रामर हूं एक, और आपको यहां चीजें मिलेंगी। लेकिन यहां पर बात आती है कि हम नाम किस तरह चूज करें अपनी वेबसाइट का, अपने डोमेन का। तो इसमें क्या करना पड़ता है, हमको Instagram से रिलेटेड कीवर्ड देखने पड़ते हैं, सोचने पड़ते हैं कि अगर मैं Instagram के बारे में यहां बताने जा रहा हूं तो ऐसे कौन से कीवर्ड फाइंड कर सकते हैं जिससे कि अपना हम डोमेन नेम रख सकें, जिससे कि लोग हमें पहचान सके कि इनकी वेबसाइट इस टॉपिक पर होने वाली है। तो मैं क्या सोचूंगा, मैं Instagram से रिलेटेड कीवर्ड सोचना चालू कर दूंगा। जैसे मान लो कि Instagram marketing dot com, Instagram tips and tricks dot com, Instagram strategies dot com, Instagram model dot com, ऐसे बहुत सारे मैं सोच सकता हूं।
इसी तरह क्या करना है, इसी तरह आपको सोचना है कि आपका जो टॉपिक है वो किस पे है, स्पोर्ट्स पे है, फैशन पे है, ब्यूटी पे है, फिटनेस पे है, किस पे है। अगर उस पे है तो उससे रिलेटेड कीवर्ड सोचो कि हम किस टाइप का नाम रख सकते हैं। अगर मैं जो चीजें बता रहा हूं वो उसमें कौन कौन से कीवर्ड आ सकते हैं, तब जाके एक अच्छा नाम चूज कर पाएंगे। क्योंकि जब तक आप चार पांच कीवर्ड नहीं निकालोगे उस चार पांच में से एक या दो नाम सिलेक्ट होते हैं। इसी तरह पहले आपको चार पांच कीवर्ड निकालने पड़ेंगे जिसमें से आप एक दो सिलेक्ट करोगे और आखिरी में जाके एक फाइनल करोगे। तो हमारा पहला पॉइंट यही है कि पहले आप कीवर्ड्स फाइंड करो कि आप किस टॉपिक पे बताना चाहते हो, आप किस टॉपिक पर आर्टिकल लिख के बताना चाहते हो कि लोग आपको आइडेंटिफाई कर पाए। कीवर्ड्स फाइंड करने के बाद अब हमारा दूसरा तरीका आता है कि हम किस तरह कीवर्ड्स को एक डोमेन के नेम में जनरेट कर सकें। जनरेट करने के लिए देखिए दो चीजें होती हैं, या तो अपने खुद आप माइंड से जनरेट कर सकते हो, दूसरी होती है आपके पास टूल्स होना चाहिए। मैं दोनों तरीके समझाता हूं आपको। फॉर एग्जाम्पल जैसे कि मैंने बताया था कि मैं डिजिटल मार्केटिंग के बारे में बताता हूं, तो अब मेरा टॉपिक क्या हो गया, डिजिटल मार्केटिंग। अब मैं क्या करूंगा, अब मेरा काम आता है कि हम डिजिटल मार्केटिंग से रिलेटेड डोमेन नेम जनरेट करें बहुत सारे, कि हम क्या क्या नाम रख सकते हैं। तो मैंने अगर अपने मन से सोचा तो मैंने रख लूंगा digital marketing hub dot com, digital marketing classes dot com, digital marketing social dot com, ऐसा मैं रख सकता हूं, सोच सकता हूं। लेकिन भाई सोच की सीमा एक अंत तक होती है, ठीक है। आप क्या कर सकते हो, अब आता है दूसरा तरीका, अब आप टूल्स की मदद लोगे। एक टूल है जिसका नाम है डोमेन व्हील्स। आप वहां पर इजीली जाके सर्च कर सकते हो आपके टॉपिक से रिलेटेड कि मैंने क्या कीवर्ड्स फाइंड किए हैं, और जो आपने कीवर्ड फाइंड किए हैं उस कीवर्ड को वहां पर पुट करिएगा, वो आपको आपके कौन कौन से डोमेन हो सकते हैं उसकी लिस्ट दे देगा। आप मेरे बगल में यहाँ पर देख रहे होगे मैंने सर्च किया है कि डिजिटल मार्केटिंग, और जब मैंने डिजिटल मार्केटिंग यहाँ सर्च किया तो आप देखिए यहाँ पर बहुत सारी लिस्ट आ चुकी है, डॉट कॉम की भी, डॉट इन की भी, डॉट एक्स वाई जेड, सब डोमेन के साथ आ जाएगी। तो आप इसमें से क्या कर सकते हो, कुछ नंबर ऑफ डोमेन निकाल सकते हो, उसको रख सकते हो लिस्ट में कि हाँ हाँ भाई मैं ये ये चूज कर सकता हूं। तो ये मेरा दूसरा तरीका था, मतलब दूसरा स्टेप था डोमेन नेम को चूज करने का। अब हम बढ़ते हैं अपने तीसरे स्टेप की ओर। अब जब आप बहुत सारे डोमेन नेम की लिस्ट निकाल लेते हो, कुछ डोमेन नेम चूज कर लेते हो, तो अब आती है उसको फाइनल करने की बारी कि अब हमें क्या करना है कि हमें अब ऐसा कौन सा डोमेन उन आ, मतलब जो मैंने लिस्ट निकाली है उसमें से कौन सा डोमेन नेम मैं फिक्स करूंगा। इसके लिए आपको तीन चार चीजों को ध्यान देना पड़ता है। पहली चीज हमारी आती है कि मेमोरेबल। आप जो डोमेन नेम सर्च करने वाले हो या फिर डोमेन नेम जो आप फिक्स करने वाले हो वो मेमोरेबल होना चाहिए। मतलब अगर कोई बंदा एक बार उसको पढ़े तो उसको याद आता रहे, कोई डिफिकल्ट ना हो कि भाई हमने डिफिकल्ट चूज कर लिया तो लोग को याद करने में ही दिक्कत हो रही है। जैसे कि मेरा यूट्यूब चैनल है, नाम क्या है, मिस्टर Informer, लोग को झटके में याद हो जाएगा। इसी तरह आपको ऐसा कोई डोमेन नेम फिक्स करना पड़ेगा जो कि लोग को याद हो।
अब बात दूसरी चीज आती है कि easy to read and understand, वो पढ़ने में अंडरस्टैंडेबल हो, ऐसी कोई चीज ना हो कि भाई पढ़ने में ही दस सेकंड लग जा रहा है। तुरंत छोटा डोमेन लो और तुरंत पढ़ने में दिमाग में आए, ठीक है। अब तीसरी चीज आती है क्लियर होना चाहिए। क्लियर इन the sense होना चाहिए कि भाई वो क्या शो कर रहा है, शो इन the sense वो क्या बता रहा है कि आपकी वेबसाइट किस टॉपिक पर है। अगर डिजिटल मार्केटिंग के बारे में बता रहे हो तो आपका डोमेन नेम क्या होना चाहिए, मैं खुद बताता हूं। अगर मैं डिजिटल मार्केटिंग के ऊपर वर्क करने जाऊंगा तो मैं रखूंगा अपनी वेबसाइट का नाम digital Akash dot com. Simple, इसमें डिजिटल आ रहा है, लोग को अपने आप समझ में आ जाएगा। तो आपको इस तरह करना होगा। अब आती है हमारी चौथी और मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज, डोमेन नेम जब चूज करोगे आप, आप एक बात ध्यान रखना कि टॉप लेवल डोमेन को चूज करो। टॉप लेवल डोमेन वो डोमेन होते हैं जो कि dot com, dot net, dot O R G, domain name के आगे ये सब लगा होता है। लेकिन जो मिडिल लेवल डोमेन होते हैं, जो लो लेवल डोमेन होते हैं, वो होते हैं dot in, dot U S. मतलब अब मैं डिफ्रेंशिएट करके बताता हूं आपको। टॉप लेवल डोमेन हमारे जो होते हैं वो वर्ल्ड वाइड काम करते हैं। अगर कोई आपकी वेबसाइट बैठ के यू एस में सर्च कर रहा है, ऑस्ट्रेलिया में सर्च कर रहा है, कहीं भी सर्च कर रहा है, तो आपकी वेबसाइट ओपन होके आ जाएगी। लेकिन आपने शॉर्ट लेवल डोमेन लिया, मीडियम लेवल डोमेन लिया, like dot in, dot U S, dot X Y Z, तो ये फिर आपके इंडिया में ही काम करेंगे। डॉट इन का मतलब सिर्फ इंडिया, डॉट यू एस का मतलब सिर्फ यूनाइटेड स्टेट्स। लेकिन अगर डॉट कॉम लोगे तो ऑल ओवर the world. तो कौन सा बढ़िया है? आप चाहते हैं कि मेरा traffic all over the world से आए तो आप चूज करिएगा टॉप लेवल डोमेन। अब हम बढ़ते हैं अपने आखिरी स्टेप की ओर कि अब जब हमने चूज कर लिया, पिक कर लिया, तो अब हम क्या करें। अब जब आपने देखा, हमने कीवर्ड्स फाइंड किए, उसको चूज किया, उसको फिर फिक्स किया, अब हमारी बारी आती है रजिस्टर करने की, कि आपने जो डोमेन नेम फिक्स किया है उसको हम रजिस्टर करें, लीगली रजिस्टर कर सके कि वो दूसरा कोई ना ले ले। इसके लिए हम जाएंगे godaddy. godaddy एक ऐसी वेबसाइट है जहां पर जाके आप डोमेन नेम इजिली परचेज कर सकते हो पैसा पे करके। अब डोमेन नेम पे जाएंगे, वहां पर आप सर्च कर सकते हो इजिली कि आपने जो डोमेन नेम सर्च किया है वहां सर्च करके देखना कि क्या वो अवेलेबल है। अगर वो अवेलेबल है तो वहां से परचेज कर लेना, अगर वो अवेलेबल नहीं है तो आपको कोई दूसरा नेम फाइंड करना पड़ेगा, आपको फिर से रिसर्च करनी पड़ेगी, फिर से चीजें निकालनी पड़ेंगी, फिर से परफेक्ट डोमेन निकाल के वहां पर चेक करना पड़ेगा कि मैं जो डोमेन नेम लेना चाह रहा हूं, जिस नाम का लेना चाह रहा हूं, क्या वो अवेलेबल है। अगर अवेलेबल है तो उसको ले लीजिएगा, नहीं होगा तो दूसरा ले लीजिएगा। मतलब ये चीजें होती हैं, कोई ज्यादा डिफिकल्ट चीज नहीं होता है। लेकिन डोमेन नेम एक बहुत मैटर करता है आपको आइडेंटिफाई कराने में। अगर मैं आकाश हूं तो आप मेरी वीडियो देख रहे हो तो आकाश के नाम से जानते हो कि भाई आकाश भाई वीडियो बना रहा है, तो मतलब ब्रांड रिकॉल हो रहा है, चीजें रिकॉल हो रही है आपके माइंड में। इसी तरह जब आपकी वेबसाइट का नेम अच्छा होगा, मेमोरेबल होगा, easy to learn and understand होगा, तो आप भी लोगों के माइंड में रिकॉल होगे, आपका ब्रांड नेम जनरेट होगा। इसलिए हम लोग चूज करते हैं अच्छा और परफेक्ट डोमेन नेम।
सो गाइस, मुझे लगता है जो जो मैंने चीजें आपको बताई हैं आपको सही तरीके से समझ आई होंगी। अगर समझ आई है तो प्लीज मेरी वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। Thank you guys.